करच उठे गगन सारा, समुन्दर छोड़े अपना किनारा, हिल जाय जहां सारा, जब कूच उठे जाय भीन करारा आज मैं रक्षिता गुपता कक्षाटफी की छात्रा, आप सबके समख सम्विधान निर्माता डॉक्टर भीवरा अमबेटकर जी के बारे में कुछ अपने विज़ा प्रस्तत करने जा रही हूँ 14 अप्रेल को देशपर में अमेटकर जिनते की रूप में मिलाया जाता है दलितो के मसिया, डॉक्टर भीरो अमेटकर का जन 14 अप्रेल 1891 में मध्यप्रदेश की मभू में हुआ था उनके पिता का नाम राम जी और माता का नाम भीमाबाई था उन्हों ने लंडन स्कूल अफ एकोनोमिक्स वर प्लंबिया विश्र विद्याले से अर्थ शास्त्र में डॉक्टर के उपादी प्राप्त की थी वे भारत को अखंड रूप में देखना चाहते थे इस थी उन्हों एक ऐसे सम्विदान की रचना की जिससे भारत निश्पक्ष वर प्रगतिशीर बने डॉक्टर भीमाबीटकर ने एक नारा दिया था शिक्षित बनो, संगटित रहो और संगर्ष करो इस नारे से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है वे एक महान प्रगतित्व कितनी होने के साथ साथ वे एक महान समाच सुधारत भी रहे वे भारत के पहले न्याय मंत्री वे कनुन मंत्री भी बने उन्होंने छूद को मिटाने के लिए बहुत से आंदोलन वे अभियान चलाए उनका निधन 6 दिसंबर 1956 में हुआ था डॉक्टर भीमरा अमबेटकर जी को भारत रत्न भोधी सत्व वा अधी ग्रीटेस्ट इंगिन जैसे पुरुसकारों से समानित किया गया ऐसे महान व्यक्ति को मेरा कोटी कोटी प्रणा मशकार मंग नाम क्रीती अहम और बिंदो इंटरनेशनल विद्यारस्य चात्रा अस्मी अधुना अहम डॉक्टर भीमरा अमबेटकर विशय बक्तो मिच्छामी भीमरा अमबेटकर महदया भारत्य न्याय शास्त्रग्य राजमितिक्य समात सुधारका चे आसी सह महिला नाम चे श्रमिका नाम अधिकारस्य पुरुसकर्ता आसी डॉक्टर अमबेटकरस्य चे न महराश्ट्रस्य अमबावार्ड इती ग्रामे 1891 तमे वर्षे अप्रील मासे चतुर्दश दिनांके अभवद भीमस्य बालें दुखमयं आसी तथा पी सह माना समुधाय एव उच्च स्थानं प्राप्य धीमान इती प्रख्यातं अभवद यद्यपी सह वैद्शास्त्रम न पटितवान तथा पी जाती दोष निर्मूलनाय और शदा मेकं अन्विष्टवान तथ च जाती व्यवस्थाया निर्मूलनां भवेत इती एश एव अस्य आश्य आसी जाती नायकह अंबेडकर स्विकृत्या परिश्णमें च महान जाता ह। तथ स्य आश्या आधर्शा अवश्या आचर्णिया अनुसर्णिया च धन्यवाल नमस्ते ममनाम हार्दिका च्छाबा अहम औरोबिंदो इंटरनेशनल विद्या लही पठामी अधुना अहम डॉक्टर भीम्राव अंबेडकर विशये किमपी वक्तुम इच्छामी भीम्राव रामजी अंबेडकर महोदयह भारतिये न्याय शास्त्रग्यह अर्थ शास्त्र मेद्डग्यह राजनीतिग्यह तत्वग्यह तथा समाध्सुधारक आसी सहाध्याति भेग तथा स्परश्यास्परश्य वेद्ह विरुद्धं प्रथयुधत्यों हो सह्मभिनानाम चाश्रमątाम अधिकारत्य स्या मभी महोदय स्याम प्रतियो आति котором हो सही लेक्ट आपकर भीमजी महोदय स्वाप्रतिभाया प्राध्यापक पद्वीम अलभत तथा पी तस्य मनह अध्ययन विशेये ना त्रिप्नम आसी अतह सह स्वावेतने अल्पभागम अध्ययन आर्थम एव उप्यूंगत ततह नवदश विम्षती तमे वर्शे लंडन नग्रम गत्वा अर्थ शास्त्रम न्याय शास्त्रम च अधीतवान तयो हो शास्त्रयो हो MSC पद्वीम अध्य ततह न्याय शास्त्रे बेरिष्टर पद्वीम अपी लबधवान यद्यपी सह वैद्य शास्त्रम न पठितवान तथा पी जाती दोश निर्मूलनाय औशदमेकम अनिष्टवान तच जाती विवस्था याह निर्मूलनम भवेत इती जाती नाय कह अंबेड करह स्वकृत्या परिश्रमेन च महान जातः तस्य आशयाह आधर्शाह अवश्या चरनियाह अनुसरनियाश्च तस्य एक महान कथनह अस्ती जीवन लंबा होने की बजाए महान होना चाहिए धन्यवान My name is Shivangi Adab, I am from class 10th B. I am here to tell about you B.R. Ambedkar. B.R. Ambedkar, also known as Baba Sahab Ambedkar, was born on 14 April 1891 at Maho in Madhya Pradesh, India. He was the 14th son of Ramji Maloji Sakpal. He gained a reputation as a scholar for his research in laws, economics and political science. Ambedkar's greatest war for equality. He also began a struggle for the right of entire Hindu temple. Ambedkar's life teach us the importance of education, standing up for what is right, starving of equality, empowering through law. Thank you. Good morning, respected principal man Peter and my dear friends. Today I am here to speak about Baba Sahab Dr. Ambedkar's life. Baba Sahab Dr. Ambedkar was born on 14 April 1891 at Maho here in Madhya Pradesh. The biggest barrier in his life was the caste system. To be the primary he was born, it was considered untouchable. He is known as the number one scholar in the world. He is also known as the first person of Asia to pursue PhD in economic subjects. He has nine degrees. B.R. Ambedkar plays an important role in framing the constitution of India. He also known as the father of Indian constitution. He was the biggest supporter and follower of both islands. Dr. P. Himra Ambedkar was honored with Bhat Ratna in the year 1990. Thank you. A very warm welcome to all of you. I am Kreeti from class 9th. Today I am delighted to talk about the father of our constitution and the first law minister of independent India, Dr. Bheem Rao Ambedkar. Dr. Bheem Raoji was born on April 14, 1891 in a Mahar family of Western India. His father was an officer in the Indian army but then too he was humiliated by his high caste school fellows. He got his early education from Bombay but suffered the curse of untouchability. He came out of this painstaking situation and designed the constitution of India. I am really inspired by his hard work and dedication and I want to implement this in my life too. Thank you. Good morning teachers and my dear friends. I am Samar. Today I am Dr. Bheem Rao Ambedkar. My slogan is if I find the constitution being misused, I shall be first to burn it. Thank you. Namaste. My name is Hardika Chhaba. I am student of Aurobindu International School. Today I want to speak a few lines about Dr. Bheem Rao Ramji Ambedkar. Dr. Bheem Rao Ramji Ambedkar, popularly known as Baba Sahib Ambedkar, was a jurist, social reformer and politician. He is also known as the father of Indian constitution. A well-known politician and an eminent jurist, his efforts to eradicate social evils like untouchability and caste restrictions were remarkable. Throughout his life, he fought for the rights of the Dalits and other socially backward classes. Ambedkar was appointed as India's first law minister in the cabinet of Jawaharlal Nehru. He was posthumously awarded Bharat Ratna, India's highest civilian honour, in 1990. He always said, we are all Indians, firstly and lastly. Bheem Rao Ramji Ambedkar is a leader Indian who learned the legalities, the social justice and the rights of the man. These ideas can be made in practice, in order to promote inclusion and fight against discrimination. We can also learn how to learn the importance of education for all. In following these values, we can contribute to create a more just and equitable world for all. Bheem Rao Ramji Ambedkar, a man whose impact on the land and the world is remarkable. He was an erudite, a jurist, a militant of the rights of the man and the principal redacteur of the Indian constitution. But in 1891, Ambedkar a surmonté beaucoup d'obstacles pour devenir éminent jurist, économiste et politicien. Il a lutté contre la discrimination sociale, le système des castes et a ouvré pour l'éducation. Il a lutté contre les gas-parmiques de banheur au mandaté au banheur au dégué de la santé et au banheur au banheur au banheur du malheur au banheur. Le système de banheur du malheur au banheur au banheur. झाल झाल